Hello my dear students, मैं राहुल सिंघई फिर से आपका स्वागत करता हूं definitesuccess Pathshala पर। और आज के इस वीडियो में हम अपना चैप्टर कंटिन्यू करेंगे जिसका नाम है Power Sharing. इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं Accommodation in Belgium. Last video में हमने देखा था कि कैसे श्रीलंका में मेजॉरिटेरियनिज्म या मेजॉरिटेरियन पॉलिसीज फॉलो की जा रही थी, जिसके कारण श्रीलंका जो कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री थी उसके डिवाइड होने की सिचुएशन आ गई थी। ठीक है, अब जरा हम देखते हैं कि बेल्जियम में क्या हुआ। बेल्जियम के जो लीडर्स थे उन्होंने एक डिफरेंट पाथ चूज किया। क्या था वो डिफरेंट पाथ? सबसे पहली चीज, पहली चीज इन्होंने क्या की, इन्होंने रिकॉग्नाइज किया कि भाई रीजनल डिफरेंसेस हैं। बेल्जियम में लोगों ने रिकॉग्नाइज किया कि रीजनल डिफरेंसेस हैं। श्रीलंका के लीडर्स ने कहा कि हम सब श्रीलंकन हैं, उन्होंने रीजनल डिफरेंसेस को रिकॉग्नाइज नहीं किया। ठीक है, इन्होंने लेकिन इन रीजनल डिफरेंसेस को रिकॉग्नाइज किया, कल्चरल डाइवर्सिटी है इस चीज को रिकॉग्नाइज किया। ये इन्होंने सबसे पहली चीज करी। चूंकि इन्होंने ये रिकॉग्नाइज किया इसीलिए इन्होंने एक डिफरेंट पाथ चूज किया। क्या इन्होंने 1970 से 1993 के बीच बेल्जियम के कॉन्स्टिट्यूशन में चार बार चेंज किया। कितनी बार चेंज किया? चार बार। ठीक है, और इस कॉन्स्टिट्यूशन को इस तरीके से इन्होंने फ्रेम किया कि सारे लोग मिलजुल कर एक साथ एक कंट्री में रह सकें। ठीक है, अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बना इसमें जो प्रोविजंस बने वो पूरी दुनिया के लिए एग्जाम्पल बन गए। ठीक है, इसीलिए इसे कहा जाता है belgium model. ठीक है, तो बहुत ही इनोवेटिव थे ये जो चेंजेस इन्होंने किए। जरा उन चेंजेस के बारे में हम देखते हैं। belgium model की बात हम करते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है आपको, दो क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट स्लाइड जो हमने देखी, फर्स्ट स्लाइड से आपको क्वेश्चन बन सकता है what was the different path that leaders of Belgium choose. ठीक है, तो देन श्रीलंका, ऐसे एक क्वेश्चन बन सकता है फर्स्ट पार्ट से, लेकिन उसका बहुत छोटा सा आंसर है, हो सकता है उसको एमसीक्यू के फॉर्म में भी पूछ लिया जाए। लेकिन यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर्म होता है belgium model के ऊपर कि what was the belgium model, या write the main points of belgium model, या what were the accommodative policies जो which were followed in Belgium. ठीक है, Accommodation का मतलब क्या होता है, एकोमोडेटिव पॉलिसीज क्यों बोल रहे हैं? Accommodation सिंपल यदि हम इंग्लिश में इस वर्ड का मीनिंग देखें तो क्या होता है, Accommodation का मतलब होता है रहने की जगह। अब ये एकोमोडेटिव पॉलिसीज हैं, मतलब ऐसी पॉलिसीज हैं जहां पर इस तरीके से पॉलिसीज बनाई हैं जिनके कारण सब लोग एक साथ मिलजुल कर रह सकें। ठीक है, इसीलिए इनको हमने एकोमोडेटिव पॉलिसीज कहा, Accommodation in Belgium का। सबसे पहला पॉइंट क्या था इस belgium model का कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वहां पर देखो चार लेवल्स की गवर्नमेंट हम यहां पर पढ़ेंगे, एक central government, state government, a separate government for Brussels और एक कम्युनिटी गवर्नमेंट। ये चार टाइप की गवर्नमेंट फॉर्म हुई ताकि पावर अच्छे से शेयर की जा सके। तो सबसे पहले क्या हुआ, ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट में देखो झगड़ा किसके बीच में था बेल्जियम में, मेनली फ्रेंच और डच के बीच में।
ठीक, तो इस सेंट्रल गवर्नमेंट में ये नियम बना दिया गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट में जो नंबर ऑफ मिनिस्टर्स होगा that would be equal for both French and Dutch, मतलब बराबर बराबर लोग होंगे फ्रेंच और डच कम्युनिटी के। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट क्या आ जाता है belgium model का? फर्स्ट पॉइंट क्या है? Constitution prescribes that number of Dutch and French speaking minister shall be equal in the government. Central government में इक्वल नंबर होगा फ्रेंच और डच मिनिस्टर्स का। ठीक है, ये सिंपल लॉ के केस में, लेकिन स्पेशल लॉ के केस में कुछ चेंजेस किए गए। ये कह रहे हैं कि स्पेशल लॉ यदि कोई बनाया गया है तो इस स्पेशल लॉ को पास करने के लिए दोनों लिंग्विस्टिक ग्रुप से मेजॉरिटी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए पार्लियामेंट में मेंबर्स का नंबर है हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड मेंबर्स में से मेजॉरिटी क्या हो जाएगी फिफ्टी वन। यदि फिफ्टी वन वोट मिल गए तो वो लॉ पास हो जाना चाहिए। लेकिन ये कह रहे हैं कि कोई स्पेशल लॉ है तो इसको मेजॉरिटी सपोर्ट चाहिए फ्रॉम ईच लिंग्विस्टिक ग्रुप। इसका मतलब ये है, मान लो कि ये जो सौ लोग हैं इनमें से पचास जो हैं वो फ्रेंच हैं और पचास जो हैं वो डच हैं। ठीक है, तो इनमें फ्रेंच से भी मेजॉरिटी चाहिए और डच से भी मेजॉरिटी चाहिए, यानी छब्बीस कम से कम यहां से होना चाहिए और छब्बीस यहां से होना चाहिए, तब जाके स्पेशल लॉ पास होगा, अदरवाइज नहीं। ठीक है, अब कई बार जैसे अब मैंने हंड्रेड को एक बेस मान के मैं बता रहा हूं, ये चेंज हो सकता है, जैसे बेस चेंज होगा, मान लो वन फिफ्टी मेंबर हैं, वन सेवेंटी मेंबर है, उसके हिसाब से चेंज हो जाएगा। अब बोले फिफ्टी टू तो ऐसे भी हो सकता है कि ट्वेंटी सेवन फ्रेंच हो गए और ट्वेंटी फाइव जो है वो डच हो गए, तब भी फिफ्टी टू हो जाएगा। ऐसे में लेकिन लॉ पास नहीं होगा क्योंकि यहां पर एक ऐसा ग्रुप है जिससे मेजॉरिटी नहीं मिली। दोनों ग्रुप से मेजॉरिटी मिलनी चाहिए तब वो स्पेशल लॉ पास होगा। ठीक है, ये ऐसा इसीलिए किया गया ताकि कोई एक गवर्नमेंट जो है, एक सॉरी एक ग्रुप जो है वो डोमिनेट ना कर सके, है ना, यूनिलैटरल डिसीजंस ना हो, इसीलिए इस तरीके का लॉ बनाया गया। ठीक है, तो ये पहला प्रोविजन था belgium model का कि सेंट्रल गवर्नमेंट में फ्रेंच और डच मिनिस्टर्स का नंबर इक्वल होगा और स्पेशल लॉ के केस में दोनों ही ग्रुप से मेजॉरिटी चाहिए होगी तभी वो लॉ पास होगा। और ऐसा इसलिए किया गया ताकि कोई यूनिलैटरली सारे डिसीजंस ना ले सके। ठीक है, दूसरा पॉइंट आता है यहां पर स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड। सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सी पावर्स लेकर दो रीजन्स जो हमने मेन पढ़े थे, Wallonia region and Flemish region, इन दोनों रीजन्स की स्टेट गवर्नमेंट्स को दे दिए गए। ठीक है, तो बहुत सारी पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट की ले ली गई और किसको दे दी गई? State governments of two regions. ठीक है, अब ऐसा क्यों किया गया? ताकि ये जो स्टेट्स हैं ये सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट ना रहें, मतलब जूनियर ना रहें, इनके ऊपर प्रेशर ना रहे कि यार हर एक हर एक बात माननी ही है सेंट्रल गवर्नमेंट की। इसीलिए ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इससे पावर्स बहुत सारी ले ली गई और दो रीजन्स जो हमने पढ़े थे, वलोनिया और फ्लेमिश, इन दोनों रीजन्स की स्टेट गवर्नमेंट्स को दे दी गई। इसका रिजल्ट क्या निकला कि ये स्टेट गवर्नमेंट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट नहीं है।
ठीक है, थर्ड टाइप की जो गवर्नमेंट थी वो थी a separate government for Brussels. ठीक है, ब्रुसेल्स के लिए एक अलग ही गवर्नमेंट फॉर्म कर दी गई और इसमें रूल क्या था, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरह ही, कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में डच और फ्रेंच मिनिस्टर्स का नंबर इक्वल होगा, वैसे ही यहाँ पर दोनों ही कम्युनिटीज को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा ब्रुसेल्स में जो गवर्नमेंट बनेगी उसके लिए भी। अब इससे कुछ कंक्लूजन भी निकालते हैं हम। क्या कंक्लूजन निकालते हैं कि ब्रुसेल्स में फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी ने डच स्पीकिंग कम्युनिटी को इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया। क्यों दिया फ्रेंच कम्युनिटी ने ब्रुसेल्स में इक्वल रिप्रेजेंटेशन? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में डच कम्युनिटी ने फ्रेंच कम्युनिटी को इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया था। दोनों ने एक दूसरे की रिस्पेक्ट करी। डच लोगों ने फ्रेंच लोगों को कंट्री में इक्वालिटी दी, इसीलिए फ्रेंच लोगों ने डच लोगों को कैपिटल में इक्वालिटी दी। ठीक है, तो ये थर्ड टाइप की गवर्नमेंट, ये थर्ड पॉइंट हो गया हमारे belgium model का। और फोर्थ पॉइंट क्या बनता है कम्युनिटी गवर्नमेंट का। कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या होती है? हर एक कम्युनिटी की एक गवर्नमेंट। जैसे अभी तक हमने फ्रेंच और डच की ही बात की, लेकिन भाई जर्मनी में, सॉरी अभी यहाँ पर बेल्जियम में जर्मन्स भी तो हैं, जर्मन स्पीकिंग पॉपुलेशन भी है एक परसेंट, उनका क्या? तो यहाँ पर एक प्रोविजन बनाया गया कि फ्रेंच, डच और जर्मन तीनों कम्युनिटीज अपनी एक एक कौन सी गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे? कम्युनिटी गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे। ठीक है, कम्युनिटी गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे। तो तीन कम्युनिटी गवर्नमेंट बनेंगी, Dutch community government, French community government and German speaking community government. ठीक है, अब इनकी पावर्स अलग हैं सबकी, सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर्स अलग हैं, स्टेट की अलग हैं, ब्रुसेल्स के लिए जो गवर्नमेंट बनी उसकी पावर अलग है, वैसे ही इस कम्युनिटी गवर्नमेंट की पावर अलग है। ये हर चीज में इंटरवीन नहीं कर सकती कम्युनिटी गवर्नमेंट। कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास लिमिटेड पावर है। किन चीजों से रिलेटेड? तीन चीजों से रिलेटेड पावर है। ठीक है, सबसे पहला क्या? कल्चर। कल्चर के रिगार्डिंग जो भी डिसीजन होगा वो कम्युनिटी गवर्नमेंट लेगी, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की। ध्यान से सुनना, जैसे डच कम्युनिटी गवर्नमेंट है, अब ये डच कम्युनिटी गवर्नमेंट कैसे फॉर्म होगी? पूरी कंट्री में जितने भी डच लोग हैं वो इस डच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए वोट करेंगे। ठीक है, फ्रेंच लोग इसके लिए वोट नहीं करेंगे, जर्मन्स वोट नहीं करेंगे। अब ये चाहे कहीं भी रह रहे हो, जर्मन, अभी हमने डच लोग देखा था जनरली कहाँ रह रहे थे? वेलोनिया रीजन में, सॉरी फ्लेमिश रीजन में रह रहे थे। ठीक है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा वो फ्लेमिश में ही रहें, वो वेलोनिया में भी शिफ्ट हो सकते हैं। तो ये डच लोग कहीं पर भी रह रहे हों उससे फर्क नहीं पड़ता। डच कम्युनिटी गवर्नमेंट के इलेक्शंस होने हैं तो उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं एज अ कैंडिडेट भी और एज अ वोटर भी। तो डच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए डच लोग वोट करेंगे, फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए फ्रेंच लोग वोट करेंगे और जर्मन्स के लिए, जर्मन कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए जर्मन्स वोट करेंगे। तीनों अपनी अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे। ठीक है, और सबके पास कल्चर, एजुकेशन और लैंग्वेज रिलेटेड इश्यूज जो होते हैं उन पर डिसीजन लेने का राइट इनके पास है। अपने कल्चर, ये Dutch community government Dutch language, Dutch culture और डच एजुकेशन से रिलेटेड डिसीजन ले सकते हैं। ये फ्रेंच के लिए नहीं लेंगे। फ्रेंच के लिए कौन लेगा? फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट लेगा इन तीनों चीजों पर डिसीजंस।
ठीक है, तो ये तीन कम्युनिटी गवर्नमेंट्स बनेंगी, इसके अलावा central government, state government and separate government for Brussels, इतनी सारी टाइप की ये गवर्नमेंट्स फॉर्म की गई। अब देखो ये belgium model से हमको समझ में आ रहा है सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स हो गया है, है ना। दिख रहा है अपन को यार इतनी सारी गवर्नमेंट्स हैं, किसका क्या काम है, कहाँ जाएं हमें अपना काम कराना है तो, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा सिस्टम हमको कॉम्प्लेक्स जरूर लग रहा है, डेफिनेटली यहाँ पर बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम हो गया है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, बेल्जियम में रहने वाले लोगों के लिए भी कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन फिर भी बनाया ना, क्यों? क्योंकि ये जो अरेंजमेंट्स हैं इन्होंने बहुत अच्छे से काम किया, अभी तक ये बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, ये बहुत ही पीसफुल कंट्री है। belgium model का फायदा क्या हुआ? एक क्वेश्चन तो मैंने बताया belgium model क्या होता है, एक क्वेश्चन और क्या बनता है कि इसका बेनिफिट क्या है, फायदा क्या हुआ। इसका फायदा ये हुआ कि बेल्जियम में जो टेंशन हो सकती थी लोगों के बीच में, फ्रेंच और डच कम्युनिटी के बीच में, वो नहीं हो पा रही है, और कंट्री का जो डिवीजन हो सकता था वो नहीं हो पा रहा था। दो फायदे, पहला क्या, जो सिविक स्ट्रिप हो सकता था दो डिफरेंट कम्युनिटीज के बीच में, वो नहीं हो रहा है लिंग्विस्टिक लाइंस पर, नहीं तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती, और कंट्री का जो डिवीजन हो सकता था लिंग्विस्टिक लाइंस पर, वो भी नहीं हो रहा है। ये belgium model का फायदा है। ये यहां से भी एक क्वेश्चन आपको फ्रेम हो सकता है, ठीक है। और यहां पर एक चीज और बहुत खास है कि जब यूरोपियन यूनियन का फॉर्मेशन हुआ तो बेल्जियम की जो कैपिटल है ब्रुसेल्स, यहां पर ही यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर एस्टैब्लिश किया गया, आज भी यहीं पर है, ठीक है। तो belgium model की इंपॉर्टेंस यहां से हमको समझ में आती है, ठीक। अब हमने बेल्जियम की भी स्टोरी पढ़ ली और श्रीलंका की भी स्टोरी पढ़ ली। बेल्जियम में क्या फॉलो किया गया वो भी पढ़ लिया, और श्रीलंका में क्या फॉलो किया गया वो भी पढ़ लिया। अब हमें ये समझना है कि भाई इन दोनों स्टोरीज से हमने सीखा क्या, दोनों स्टोरीज में हमने क्या सीखा। तो सबसे पहले अपन को देखना है बेल्जियम के बारे में कि बेल्जियम की स्टोरी से हमने क्या सीखा कि वहां के लीडर्स ने रियलाइज कर लिया कि यदि कंट्री को यूनाइटेड रखना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी और एक दूसरे की फीलिंग्स को आपको सम्मान देना पड़ेगा, ठीक है। तो कंट्री की यूनिटी कब पॉसिबल है? तभी पॉसिबल है जब हम फील, एक दूसरे की फीलिंग्स को रिस्पेक्ट करेंगे, एक दूसरे का इंटरेस्ट का ध्यान रखेंगे, तभी ये पॉसिबल है, ठीक है। इसलिए हमारा फर्स्ट पॉइंट क्या समझे हम बेल्जियम की स्टोरी से क्या सीखते हैं कि unity of the country is possible only by respecting the feelings and interest of different communities and regions. Communities की भी बात कर रहे हैं, रीजन्स की भी बात कर रहे हैं, दोनों का इंटरेस्ट और उनकी फीलिंग्स, इनका हमको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी कंट्री की यूनिटी पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं। श्रीलंका में हमको दिख रहा है ये चीज, श्रीलंका में यही हुआ।
श्रीलंका में जो डिफरेंट कम्युनिटीज़ हैं उन्होंने एक दूसरे के इंटरेस्ट का ध्यान नहीं रखा, एक दूसरे की फीलिंग्स का ध्यान नहीं रखा और कंट्री जो है वो डिवाइड होने की सिचुएशन आ गई। क्यों? क्योंकि एक जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है वो अपनी विल इम्पोज करना चाह रही है दूसरे के ऊपर। तो हमने क्या सीखा कि if majority community wants to force its dominance over others and refuse to share power, it can undermine the unity of the country. ठीक है, तो यहां से हमें एक छोटा सा एक एग्जाम्पल मिल गया कि Power Sharing होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो हमने देख लिया भाई, श्रीलंका में पावर शेयर नहीं हुई तो कंट्री डिवाइड होने की कंडीशन आ गई, बेल्जियम में पावर शेयर हुई तो कंट्री डिवाइड होने की कोई सिचुएशन नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ हम यहाँ से सीखते हैं कि जब पावर शेयर की जाती है तो वहां पर जो कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, कंट्री के डिवाइड होने की जो कंडीशन आ सकती है वो नहीं होती। इसका एक और एग्जाम्पल हम देखते हैं जर्मनी का। जर्मनी, ये आप कार्टून देखिए भाई, ये कार दिख रही है जिसमें दो स्टीयरिंग्स हैं। ये क्यों, ये कहाँ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? जर्मनी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जर्मनी में जो ग्रैंड कोलिजन हुआ उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि दो पार्टीज थी, Christian Democratic Union and Social Democratic Party, ये दोनों राइवल्स थे, लेकिन इनको क्या हुआ, मेजॉरिटी दोनों में से किसी को नहीं मिली, तो इन्होंने कोलिजन गवर्नमेंट फॉर्म करी। अब कोलिजन गवर्नमेंट का फॉर्म हो गई इनकी 2005 के इलेक्शंस में। ठीक है, अब इसके बाद क्या हुआ, ये दोनों मिलकर देश को चला रहे हैं। हालांकि ये एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा अपोजिट हैं, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स आ रहे हैं जिस पर इनके बीच में बार-बार फिर से कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये ज्वाइंटली गवर्नमेंट को रन कर रहे हैं, ज्वाइंटली चला रहे हैं अच्छे से। ठीक है, क्लियर है। तो पावर शेयर होती है तो कंट्री में क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट्स के चांसेस घट जाते हैं, इसलिए Power Sharing होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन कितना ज़रूरी है, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं Power Sharing के, और Power Sharing नहीं करेंगे तो क्या नुकसान होते हैं, इस पर हमें और डिटेल में समझना है और इसके बारे में हम समझेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू वेरी मच।